सर्फरोशी की तमन्ना अब हमारी दिल में है, देखना है जोर कितना बाजवे कातल में है पंजाब सूर्बीरा अते देश पलता दी तर्थी है पंजाब दा इतिहास देश अते तरमले कीतिया वडमुलिया कुर्बानिया नाल परियात्या है इत्धों दी तर्थी ते पाणियां वीच सेख गुरु साहिबान ने उहरू रूपी जिसने पंजाब दे अलबेले गबुराउनू सेललाथ ते नीडर नौजवान बना लिगता। अंग्रेजा ने अपनिया कूट नीदिया नाल पहला पाणियां गुलाब बनाया फिर पंजाब उपर विकपजा कार लिया। पर शेती ही पंजाब वर्सिया ने अंग्रेजी सामराज सी गुलामई दा जुला गलोलोली संगर्श रम्बकरंदा पैसरा कार लिया। अते इस पक्खों पंजाब ता सुबा पार्ट दा मुहरी बन्या शहीद पक्तिसिंग दे पुर्खियां दा सिबान दुआब्बे दे खटकड गलाप पिंबना सी ओहो देश अते तरम लई तान मन ते तान दे नाल गुरुबानी विच तज पर चलिया रें सान पंजाब विच देश सी अचादी लई कई लहरा चालरिना सान इनना मिचों कई समाजक लहरा मी सान कई किर्थी करसाना नाल सबंदत सान दुआब्बे विच बबर अकाली लहर में बड़ी इनकलापी चेतना पैदा कीती सी इसना समाजी यते स्यासी चेतना दुआब्बे दे लुक्के वड़ी पिंडा तक फैर चुकी सी पिंड खटकर कलांदा पहला संग्रामिया अर्जन सिंग सी जिस दे शक्सियत सांजे पंजाबी सब्याचारवी मिसार सी इह पक्त सिंदे दादाजी सान इना दे तिन सिपुत्तर सांग् किशन सिंग, अजीत सिंग, स्वर्म सिंग अते इह सारा परिवार देश दी अजादी दे इनकलाबी रहां उते चाजा रहा देश प्यारनाल ठाठा मार दे इस परिवार विच परक्त सिंदा जनम साइस संबर उनी सो साथ इसमी नू पेंड बंगा चाक नंबर एक सो पांध जी ली जिला लायलपुर पाकिस्तान विखे सरदार कुशन तिंगेकार माता विद्यावती दी कुखों होया पक्त सिंदा पालन पोर्षन देश प्रक्ति दे इस दे महाल विच होया उसने मुडली विद्या अपनी पेंड दे डिस्क्रिक्ट बोर्ट प्राइमरी स्कूल तों खासर की थी पक्त सिंदे काल अज़ादी दे संग्रामिया आते राजसी में तावादी अकसर आवाजाई रही सी अते इना सारियां दासी चेज बालक पक्त सिंग उत्ते बहुत असर हुंदा से इना विच महता अनांद किशोर लाला पिंडी दास लाला लाजपत राई करतार सिंग सिराबा रास बिहारी बोस आदे नापर मुखान अपने पिंड़दे स्कूल तो मुडली विद्या हासल करके पक्त सिंग बीएवी मिडल स्कूल लहौर विखे दाकल हो गया जितके उसने उर्दू, अंगरेजी याते संस्कृत दी विद्या हासल की थी इस समय पाव 13 अपरेल 1909 जल्यावाले बाग दा दुखान तक साका वापरिया जित्ते निहत्ते पंजाबिया नो गोडिया दा शिकार पना के खून दी खोली केड़ी है परक्त सिंग वे जल्यावाले बाग दी शहीद पूमी नो नमसकार करनी अमरित सरकुजा उसने उत्थों दी लहू पी जी मिट्टी एक शीशी वे चपाके अपने बस्ते विचरा खले ताजो एहे शहादत उसनों हमेशा लई याद रहे शहीद परक्त सिंग ओदो नौमी किलास विच पढ़ दे सांग जदो हो स्कूल शाट के लाला लाजपत राइवनों चलाई कॉम्मी कालेज लहौर में के आन दाखल हुई एहे कालेज उन्ना विद्यातियां लेखोल लिया गया सी जो नामिल वरतन लहर विच शामल हो सन इस कॉलेज विच पग्त सिंग दा मेल पगवती चरन सुखदे यश्पाल राम कृशन अते तीरत राम वरगे सताथिया नाल होया जो उस्ते गहरे मिक्तर बन गए पग्त सिंग पढ़ाई मेंच बहुत मेहंती सी इतिहास अते राजनीती उस्दे मन पहुंदी विशे सन कॉलेज विच पढ़ाई दे नाल नाल उहो कौमी समस्यावा अते कौमी सरगर्मियां वल बहुत रूची रख़़ा सी उननीस सो चौरी विच बिए दी पढ़ाई विच्चे शाड़ी ओहो लहौर तों कानपूर चला गया अते गनेश चंदर विव्यार्थी कोई परताब प्रेस विच काम करन लगा विद्यार्थी जीदा काल इनकलाबियां दा केंदर सी इत्थे 25 सिंदा मिलाथ यूपी दे कई परसेव इनकलाबियां जी में भीके दत चंदर शेखर आजात जुगेश चैटल जी विजे कुमार सिना आदनाल होया हते गो उन्ना दी इनकलाबी जथे बंदी हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोस्टेशन विच शामुल हो गया इस जथे बंदी दा मनुवत हतियार कांद इनकलाब नाल पारत मेंच लोगतंतर काइम करना सी इस तरह परते सिंद पंजाब हते यूपी दे इनकलाबियां विच मेर्गरॉंदा बंदा साधन बढ़ियां ती एक स्तूबर उन्नी सो अठाई इसमी में साइमन कमिशन लहौर आया जिस दे विरोध विच एक जलूस कर दिया गया इस जलूस यगवाई लाला लाजपत राई पगत सिंग अधियुस दे साथिया ने गीती जलूस पुर अमन स अते ही साइमन वापस जाओ गे नारे लौदा होया नहौर स्केशन वालवा दर्या सी पुलिस ने निहत्थे लोका उपर अचानक लाठी चार्ज शुरू कर दिकता इस विच लाला नाजपत राई नू सक्त सक्ता नगियां जिस दिया चोटा नू ना सहार दे हुए लाला सारा नवंबर उन्नी सो अठाई नू अकाल चलाना कर गए पक्त सिंग ने एही असय जिलम अपनियां अखा नार देख्या सी इसलए उस देमान विच बदलेगी पागना माचुक्ती पक्त सिंग अती उससे साथिया नू बदला लयन यती अंग्रेज सामराज विट शद्द नू नंग्या करन लेए पुली सबसर सांडरस नू कतल का लिगता पर इस कतल तो बात अंग्रेज सिरकार दा रवय्या होर नी सक्त हो गया पक्त सिंगी शक्षित असदारंती गुणा नाल पर पूर सी सांडरस ना कतल उसने किसे मिच्जी दुश्मनी नाल नहीं सो को पार् प्रक्त सिंग दे मन विचे तेशन अजाद करौन दे लें कई मनसूबे चल रहे सांडरस एक मनसूबा इही सी कि जिस दिन अंग्रेज सरकार वलों असेंब्ली विचे पब्लिक सेख्टी बिल अते उध्योगी विवाद बिल पेश हीता जावे उस दिन उते बंब सुटे ज दोड़या नहीं जावेगा सबों गिर्फतारी दिखती जावेगी जिसनाल नवी क्रांतिकारी चेतना चोल पकड़ी पगत सिंग अते बडुकेश्वर बातनी बांब सुटन दी जिम्मेवारी आपनी उते लिए इस दी त्यारी लिए पगत सिंग ने आगरे तों दिल्ली क गई चेकर करती असेंबली वेच बांब सुटन दा दें अठ अप्राइल उनी सो नती इसमी नूं धियत होया क्योंगी इस दिन वाइसराइल लॉट इवन ने बिल सबंदी तफियर करनी सी परक्त सेंग अपे डातनी असेंबली हॉल जान लेग पास बनवाई को इसान अते वो निश्चित योजना मताबक हॉल में दाखी हो गए एन मौकी उपकर परदांवलो सुरख्या बिल बारी पैसला दें तो पहला एक जोरदार तुमाके नाल एक तो पिच्छों दुज्जा बांपा गया लोग कबराहट विजदा और रुख थी गैलरी तुए नाल पार ग जातनों गैलरी विच्छों इश्तिहार सोट द्यां देख्या बांपा सुटन तो मगरों पर दिसेंग दे दीके दात बिल्कुल अडोर ख्रोटे रही अति उन्ना बांपा सुटन दा इकवाल कीटा उन्ना दा मंतव बदेशी हकूमत दे तशद्धनों नंग्या करना अति लोग का विच्छ इन्खलाबी चेतना जगाना सी उहो चौदे ता उत्थो बाच के निकल जासाके साथ पर उन्ना दा प्रोग्राम ही खिडे मत्थे गिर्फतारी देनी सी पगत सेंग अते बीते दा तुत्ते मुकदमा चलाया गया अते मुकदमे वित जान पहुंड लई क कई चूठे पाख भी कड़े गई उन्ना नू गिर्फतार करके दिल्ली जेल ले आदा गया जित्थे उन्ना दी मुलाकात लई किसे नू अग्या ना दुती गई उन्ना दा मुकदमा सैशन कोट विच ले आदा गया अते उत्थे पगत सेंग ने 6 जून 1990 नू अदालत प्राप्ति सद्काव पर्प्त सिंग अदे बीटे दात ने हाई कोट विच अपीर गी थी जो खारिश कर जितनी गई सजा उपरंत मगरों उन्ना नू मियावाली जेल विच पे दिया गया अते फिर उन्ना उपर सांडर से कतल दा मुकदमा चलौन लई लहोर सेंट्रल जेल विच लिया ना गया जेल वेच भी पर्प्त सिंग चोक ना बैठिया ते जदो मियावाली जेल विच ओहों गदर लहर बबर अकाली लहर हाथे मार्शल ला दे विरुद देश परता नू मिलिया जो ओथे उमर कैद काट रहे सां ता ओथे वी अंग्रेजी साम्राज दे अन कि दातने भी पोखर्तान अराम दीती, पोखर्ता हम 5.6 सिंग पार कटर्नहा उन्हा दी पोखर्तालों लोकान दी पूरी हम्थरदी प्रापत होई, सरकार दे पूरी नकेति ले कई झलसे होप tätä सिरकार ने जंता दे विरोध दी कोई परवार् ना कीती अते जेल विची सब्सक्राइब किते गए अधि उन्हानों जबरीग खाना को ओन देख कई यतनी होई पर पोखर दालियां दे विरोध अगई उन्हा दी कोई पेश ना गई पक्त सिंग अधि उस दे साथियां ने फरवरी 1903 विच फिर दूसरी वार पोखर दाल रखी अखीर अंग्रेश सरक सब्सक्राइब किस विरोध नों दबाना सकी अधि उन्हानों राज की कैदियां नों सहूरता देन ले नियम बनाड़ी रजा मन्हुना किया अक्तूबर 1903 नों इस मुकदमेदा पैसला होया अधि पक्त सिंग नों पांसी जी सजा सुनाएं गई पक्त सिंग दे नार ही सु उन्हाने उत्तर दिता कि असी सामराजी अदाल्त तो इंसाफ दी आस नहीं राख दे दुश्मन तो पीख मंगर नालों बहादरी नाल बरना जंगा है मैं अजाती दी शमा दा परवाना हां पक्त सिंग एनना द्रण निश्चे वाला व्यक्ति से कि सजा सुनाएं दे दिन लेके फांसी दे देन तर उहो बख बख पुस्त का हिपाड़ा रिहा इस समय दे दुरान पक्त सिंग दे माता पिता आई उन्हानों कई वार मिले उन्हा दी आखरी मुलाकात मार्च उन्नी सो कत्ती नुभूल इस विच परिवार दे पोर मेंबर नी शामर सां दोका वल्लो बनाएं डिफेंस कॉंसल ने परक्त सिंग दे हाक विच अंग्रेज्जा में प्रीवी कॉंसल पास अपीर गीती जो रध कर दोती गई इसके तरह मदन मोहन मार लिया वल्लों वाइसराइं को अपीर गीती वी रध हो गई सारियां अर्जियां रध होंते देश रिच तर्थ पेजी गई लखांतारां पेजियां गयां पर इना सारियां लोक मंगानों सरकार ने ठुपरा दिता प्रक्त से नों उस दे दो साथियां राजगुरू अते सुख्दे समेथ तेही मार्च उन्नी सो कत्ती नों शाम दे सक्त वजे पांसी गिती इस तरह इना तिना सूर्मिय ने हास्दे गॉले अपनी तर्थी मां दी अजाती वई अपनी जीवन नों बड़ी दान कर दिता इना सूर्मिया दियां मुट्ट दिहां दा रात नों चोरी फ्रोजपुर्दे लाके सक्नुस दे कंड़े उते ससकार कर दिता गया अते उन्ना दिया अस्थियां जल परवा कर दतियां गया अजहें महां सोर्बिर योद्यां भी महां शहादत ते असी उन्ना नों कोटां कोट पर नाम करते हां वही गुरुजी का खाइसा वही गुरुजी की मत